अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज मैं unboxing करेंगे जी टैब का एक स्मार्ट वॉच, बहुत ही शानदार स्मार्ट वॉच जो कि जी टैब का GT2 मॉडल है। उसका स्पोर्ट विथ फैशन आता है, स्पोर्ट विथ फैशन। तो बहुत ही शानदार वॉच है। तो इसमें जो जो सपोर्ट करता है वो है स्ट्रॉन्ग बैटरी लाइफ आता है फर्स्ट, उसका बाद H D voice call supported है, health assessment system, heart rate monitoring, step count monitoring, blood oxygen monitoring, बहुत सारा फंक्शन है। मैं वीडियो के मिडल में दिखाएगा और आप कैसे आपका मोबाइल के साथ इसको कनेक्ट कर सकता है, कौन सी ऐप से कनेक्ट कर सकता है वो भी मैं दिखाएगा आपको। तो इसमें जो जो अच्छा तो उसका तो पहले 1.28 का आईपीएस स्क्रीन आता है। उसके बाद इसका बैटरी जो आता है 220 एम एच का, यानी 220 एम एच का इसका बैटरी आता है। उसके बाद इसमें जो फंक्शन है फुल स्क्रीन, तो फुल स्क्रीन टच आएगा। उसके बाद ब्लूटूथ डायल भी आ गया, ब्लूटूथ डायल आएगा। उसके बाद आप call answer, Bluetooth reminder, Bluetooth music, information reminder, step distance, multi sport mode, heart rate, blood pressure, blood oxygen, remote camera, stop watch, वो पूरा इसमें फंक्शन मिलेगा। इसमें कलर तीन कलर आएगा, black, grey and gold colour आएगा। तो चलिए अब हम बॉक्स को ओपन करते हैं। यह है जो स्मार्ट वॉच GT2 है, स्मार्ट वॉच GT2 जो राउंडेबल है, देखने में बहुत ही शानदार है, बहुत ही शानदार लुकिंग है, जो कि इसका कहना है स्पोर्ट विथ फैशन। सच में स्पोर्ट विथ फैशन है, बहुत ही शानदार वॉच है, देखने में ज़बरदस्त है। तो इसका एक्सेसरीज जो जो आता है, एक ग्रीन कलर का एक्स्ट्रा स्टेप आता है इसके साथ, जो ब्लैक कलर स्टेप है ऑलरेडी, और ये ग्रीन कलर का स्टेप एक एक्स्ट्रा आता है, वो ये भी बहुत ही शानदार है। उसके बाद जो रहता है आपको चार्जिंग रहता है, जो मैग्नेटिक चार्जिंग है और मैग्नेटिक चार्जिंग है, और जो यूज़र गाइड रहता है उसमें जो ये वारंटी कार्ड रहता है, और ये है G T GT2 का Using Guide. तो इसमें आप देख के आपका वॉच फेसेस कैसे कनेक्ट कर सकते हैं वो सब दिया है, और इसमें ऐप का क्यूआर कोड भी दिया है जिससे आप कनेक्ट कर सकते हैं। ऐप का नाम भी दे दिया कि कैसे कौन सा ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड करके इसको कनेक्शन कर सकते हैं आपको एंड्रॉइड मोबाइल के साथ। तो मैं थोड़ी देर बाद आपको दिखाएगा कि आप मोबाइल के साथ कैसे आप कनेक्शन कर सकते हैं ये वॉच को। उसके बाद आप कोई भी फ़ोटो लगाओ, आपका फ़ोटो लगाओ, वो कोई भी फ़ोटो आप लगा सकता है। तो चलिए हम एक बार वॉच को पहन के देखते हैं तो कैसा लगता है उसमें आप। तो ये जो ब्लैक कलर का वॉच है तो हम एक बार हाथ में लगा के देखते हैं कैसा इसका लुकिंग है।
अब दूसरा भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए जो वॉच है राउंडेबल, बहुत ही शानदार वॉच है, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। लुकिंग तो लुकिंग इसका बढ़िया है। और तो ये तो ब्लैक कलर का स्टेप मैं यूज़ कर रहा हूँ और इसमें आप जो ग्रीन कलर का स्टेप है वो भी लगाएगा तो बहुत ही शानदार दिखेगा, ज़बरदस्त है। तो ये इसका मैग्नेटिक चार्जिंग का पॉइंट है, तो इसमें आप जो चार्जिंग देने के लिए। तो चलिए हम वॉच को ऑन करता है। ये हमारा वॉच ऑन हो गया। तो उसके बाद क्या करना है, आपको मोबाइल के साथ कनेक्ट करने के लिए कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल के साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं इसको, आईफोन हो चाहे वो एंड्रॉयड हो, कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल के साथ आप कनेक्ट करने के लिए सिंपल आपको एक ऐप्स डाउनलोड करना है। तो ऐप्स डाउनलोड के लिए आपका जो मोबाइल का जो यूज़र गाइड में ऐप्स का नाम भी लिखा है, या आप गूगल में जाके इसको सर्च भी कर सकता है। और अगर सर्च इसमें देखिए आप वॉच में जाने के बाद जो ऊपर से स्लाइड करेंगे तो इसका सेटिंग आएगा। सेटिंग में जाने के बाद, सेटिंग में जाने के बाद इसका एकदम नीचे नीचे आपका ऐप क्यू आर कोड देखे रहेगा। अगर आपका स्कैनर है आपका मोबाइल पे, स्कैनर सॉफ्टवेयर से आप स्कैन करेंगे तो कौन सा ऐप डाउनलोड करना है वो आप इजीली पता चल जाएगा आपको। तो मैं सिंपली बता दूँ, उसका जो ऐप्स है वो डाफिट है और इसमें पूरा फंक्शन जो स्पोर्ट का पूरा अवेलेबल है। ये देखिए जो स्पोर्ट आता है, स्लीप मॉनिटरिंग, ट्रेनिंग, कॉल, इसे आप कॉल भी कर सकते हैं डायल करके नंबर। तो जो ऑक्सीजन वगैरह, जो कैमरा कंट्रोल, म्यूज़िक प्लेयर और भी बहुत सारे फंक्शन है। तो आप सिंपली ऐप्स डाउनलोड कर, ऐप्स, ऐप्स के लिए आपको क्या करना है, आपको गूगल आपके मोबाइल पे जो प्ले स्टोर है उसमें जाने के है। उसके बाद आपको सर्च बॉक्स में जाने के बाद आपको डाफिट लिखना है, जो मैं पहले अभी इसको जिसका डाफिट का जो ऐप्स का मैं ऐप्स का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप उधर से जाके भी डाउनलोड कर सकता है। तो उसके बाद सिंपली क्या करना है आपको, आपको प्ले स्टोर में जाने का है। प्ले स्टोर में जाने के बाद सर्च बॉक्स में आपको जाना है। सर्च बॉक्स में जाके आपको लिखना है डाफिट। तो डाफिट लिखने के बाद जो ऐप्स है वो शो हो जाएगा। सिंपल आपको ये दिख रहा है हमारा जो ऐप्स है डाफिट, सिंपली आपको वो डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद ये जो ऐप्स है इंस्टॉल हो रहा है। ये ऐप्स आपको डाउनलोड करके कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल के साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं इसको।
ये ऐप्स डाउनलोड हो गया, उसके बाद ऐप्स को ओपन करना है। उसके बाद जो जो परमिशन मांगता है या जो जो डिटेल्स मांगता है आप फिर ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद इसको परमिशन सब ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद इसको नीचे प्रोफाइल रहता है और हेल्थ रहता है और डिवाइस रहता है। जो नीचे डिवाइस में आपको क्लिक करना है। डिवाइस पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपल इधर ऐड डिवाइस आता है, ऐड डिवाइस में क्लिक करना है। उसके बाद लोकेशन का परमिशन ओके कर देना है। इसके बाद जो जो मॉडल आपका ऑन है वो शो हो जाएगा। इधर देखिए जो जो हमारा मॉडल ऑन है G T one, G T two और भी बहुत सारा मॉडल ऑन है तो शो हो जाएगा। उसके बाद आप सिंपली हमारा जो जी टी टू है इसमें क्लिक करना है। उसमें क्लिक करने के बाद इधर देखिए जो वॉच है हमारा कनेक्टिंग हो रहा है। ये देख सकते हैं हमारा वॉच जो है वो अभी कनेक्ट हो गया, परसेंटेज चार्ज का दिखा रहा है। उसके बाद आप नोटिफिकेशन वगैरह ऑन करने के लिए और बहुत सारा फंक्शन है उसमें आप चेंज कर सकते हैं। और वॉच फेसेस जो है वो चेंज करने के लिए आपको सिंपल वॉच फेसेस में जाना है फर्स्ट वाला। उसके बाद देखिए बहुत सारा वॉच फेसेस, उसके बाद मोर वॉच फेसेस भी है। मोर वॉचेस फेसेस में जाने के बाद इधर बहुत सारा फेसेस है, आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं एक सिलेक्ट करके सेव करके आपको दिखाता है। उसके बाद अब ये देखिए हमारा जो दूसरा फेस है वॉच फेसेस वो सेव हो रहा है। आप कोई भी फेसेस इसमें चेंज कर सकते हैं और चाहे तो आपका खुद का फ़ोटो भी आप ऐड कर सकते हैं इसमें। वो भी मैं बताएगा कि ये सेव होने के बाद मैं आपको बताएगा कैसे आपका खुद का फ़ोटो आप ऐड कर सकते हैं इसमें। ये जो फेस है वो चेंज हो रहा है, पहले का जो वॉच फेसेस है फेस है वो चेंज होके जो नया है वो चेंज हो रहा है। तो एक मिनट टाइम लेता है, फर्स्ट टाइम थोड़ा टाइम लेता है चेंज होने में। ऑलमोस्ट जो ऐप्स है, जो फेस है वो चेंज हो रहा है। ये देखिए जो वॉच फेस है हमारा चेंज हो गया, यह है नया वॉच फेस। ऐसा करके आप कोई भी वॉच फेसेस आप इधर से लगा सकते हो। और आपका खुद को फ़ोटो ऐड करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, इधर से देखिए जो चार नंबर वॉच फेसेस का चार नंबर वाला है उसमें राइट साइड में एडिट लिखा है, आपको सिंपली एडिट में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इधर जो ग्रीन कलर का है उधर लिखा है सिलेक्ट पिक्चर। सिलेक्ट पिक्चर में जाने के बाद आपका गैलरी शो हो जाएगा। आप कोई भी फ़ोटो आपका खुद का फ़ोटो क्लिक करके उधर सेव कर दीजिए, वो आपका खुद का फ़ोटो ऐड हो जाएगा। तो ऐसा करके आप कनेक्ट करके आपका खुद का फ़ोटो भी ऐड कर सकते हैं। और ऐसा भी, ऐसे ही और बहुत सारी वीडियो का अपडेट देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.